आज के वीडियों में दिखाने वालों समोसा कैसे बनने वाला है और नमक पारा और सक्कर पारा कैसे बनने वाला है जो आप सबकी söyledi साधी पूरी आती हो कैसे बनने वाली है और अमारी जो खास है अब सबकी पांधी पूरी हो कैसे की झांधी है सक्कर पारा फ्राय किया जाता है और समोसा भी बनाया जाता है तो आईए बने रहे यह सुडियो के अंदर आप तो सबसे पहले यहां पर देख सकते हो हमने पूरिया कटिंग स्टार्ट कर दी है यहां पर पीछी की बाजू से आटा डाल दिया है आपको जितने थिकनिस की चा कटिंग हो जाएगी और उसके बाद यहां पर देखें वेख सेज वाला कटिंग यहां पर आ जाेका और जो पूरी होगी जो डारिक होने वाली यहां पर देख सकते हो जो पूरी हमारी आ जालते हो गई और इस तgueं टारेक वशीय। होनारी स्टार्ट कितने वड़िग्गि यह डारेक्ट मशीन से आके उपर से फ्राय हो रही है देखिए तो यहां पर ऐसा मशीन आपको कहीं नहीं दिखने वाला निच्ची के बजू तू कड़ाई देख सकते हो वह है अमारी इलेक्ट्रिक कड़ाई देखिए कितनी बड़िया क्वालडी में पूरिया बन रही है सा पूरिया कॉलरी में पानी पूरी जो पूरिया है हो और यह फ्राय और ऐसे ही आपको पानी पूरी को बनाना चाहते हो यह पानी पूरी देख सकते हो पानी पूरी भी बन जाएगी आपको खाली करना क्या है कि डाय जो आती है मशीन के वो खाली चेंद करनी है तो उसका भी पानी पूरी कीड़ाय कि देखिए इससे पानी पूरी बन जाएगी और बाकि पूंड वही नमक पारा सपकर पारा कैसे बन रहा है तो यहां पर हमारे पास नमक पारा की भी दाई एवलीबल दीए डो रोलर वाली डाय है इसके अंदर से इसे नमक पारा वो आट मिटिक हो जाते हैं कि उसके साथ-साथ आपको फर्सि पुरी बनाना चाते हो तो यहीं मसिन से फर्सि पुरी tee तो देखिए इसका जो रोलर है याँ पे roller में दिखाता हूँ, जो काटे वाला roller हे, ये roller से आपकी जो फरसी पुरी होगे, वो भी बन जा रही है, और Fam entrлом को बना जाते हो, समोफा पट्टी की भी डाय आती है, और उसके बाद cutting हो जाएगी, और उसके बाद इसके करके fold कर सकते हो, तो आये बने रहे है तो हमारे पास available होती है यहां पर इंडिया की सबसे बड़ी हमारे पास company है इसके अंदर सारे model आपको मिल जाएगी different types of dye मिल जाएगी देखिए तो आपको यह जगह पर पेंग्विन innovative engineering company में जरूर मिल जाएगे और इस वीडियो में आपको कमेंट करके बताएए वीडियो कैसा लगा और बताएए कि कैसा next studio आपके लिए कॉंसम बनाए तो इस वीडियो को लाइक और कमेंट जरू कर दीजिए